सचार जी साल का जो पहला सुरी ग्रहन है वो सुरी ग्रहन चेत्र नवरात्री पर प्रभावब डालने वाला है तो चेत्र नवरात्री के कलस अस्थापन में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए हर हर महादे जैवावा विद्धिनाथ इस बार नए साल का सुरुवाद चेत्र नवरात्र के साथ होता है हिंदू नवर्स का प्रारंब भी उसी दिन से होता है लेकिन संजोग इस बार ऐसा है आठ और नो अप्रील को लगने वाला सुरी ग्रहन जो की भारत में द्रिश्य नह अताल रातरी भारतिय समयानुसार रातरी नो बज के बारा मिनट से प्रारंब होगा और मध्य रातरी एक बच के बदतीस मिनट पर शमाप्त होगा तो इस बार कलसस थापन यानि शेत्र नवरात्र जो होगा उसके पहले सुरुज ग्रहन लग रहा है तो ये विशेज द्या रखें कलस स्थापन करने के पहले आप सुद्ध और पवित्र हो करके ही आप जो ग्रहन की सुद्धी होती है उसकी सुद्धी के बाद ही कलस सुभ महुर्त में आप स्थापित करें हो सके तो अभिजित महुर्त में ही कलस स्थापन करें क्योंकि उस दिन राहु काल भी है और योग भी खराब है इसलिए उस योग को देखते हुए चैत्र नवरात्र का कलस स्थापन करके आप नए वर्ष का प्रारंभ कर सकते हैं